खबर अजमेर से है जहां पड़ाव इलाके में पर्चून की दुकान में भीशन आग लगने से अठकम मच गया आग लगने की सूशना पाकर क्लॉक टावर थाना पुलिस समेट दमकल की गाड़िया मोग्या पर पहुँची और कड़ी मशक्कत के बाद आगपर काबू पाया गया लेकिन तब तक दुकान में रखा लाखो रुपे का सामान जल कर खाक हो गया शुरुवाती तोर पर आग लगने का कारण शौर्ट सर्किट माना जा रहा है फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जाँच परताल में जुट गई है कि टेलीवान दो सुचना आई थी क्लाक्त कंट्रोल रूम से कि आपके यहां पढ़ाओ के अंदर सुचनरी स्टोर में आग लगी है तो मोखे पर हम गाड़ियां लेकर क्या है सुचना मिलते ही तो आग विक्राल रूप था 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 फिर तीन दूसरी गाड़ी मंगाई फिर तीसरी गाड़ी मंगाई नीचे अंडरकॉंट भी हैस के अंदर कोई पर्चुनी का समान है हाँ आग कंट्रोल है कितनी गाड़ी है यह हमारी तीन गाड़ी है बड़ी साब यह किराने की दुकान है ओलसेल की यह पड़ाओ गंदर है